मैं Sunil Sharma, your English teacher. Friends, your heartily welcome in Vivekananda online classes. Vivekananda की ऑनलाइन क्लासेस में आप सबका हार्दिक अभिनंदन है। दोस्तों, आप देख रहे हो कि अपना जो आपकी टेक्स्ट बुक पनोरमा है, इसका फिफ्थ चैप्टर रनिंग में है। इसके दो ऑडियो अपन डाल चुके हैं और आगामी दो नेक्स्ट ऑडियो में अपन इसको कंप्लीट कर लेंगे। जहाँ से मैंने लेफ्ट किया है दोस्तों, वहीं से आज अपन इसको next I I am starting it again, वहीं से मैं प्रारंभ कर रहा हूँ। Please open your book and try to understand कैसे कि गुजरात के कच्छ रण नमक के रेगिस्तान से एक लड़का पाकिस्तान में जा रहा है और वहाँ की एक लड़की को लेके आ रहा है। मैंने एक मरतबा या अपने इसी ऑडियो में बोला था इससे पिछले वाले में कि ये रिफ्यूजी फिल्म सेम इसी पे बनी हुई है, वही चैप्टर है ये दोस्तों। Don't worry, don't worry Zaman, Allah will be see him through, he said testily and banged door in the smuggler face. चिंता मत करो जमन। ये जमन और नजब दोनों कंफ्यूज करने वाले नाम हैं, लेकिन जमन तो वो है तस्कर जो पाकिस्तान से भारत और भारत से पाकिस्तान में जाने आने की यात्राओं का अनुभव रखता था, दोनों तरफ के अधिकारियों को खरीद कर एक तस्कर था। और इस चैप्टर में जो लड़का है वो नजब है और फातिमा लड़की है, और आफ्ताब इसका पाप, आफ्ताब इसके फादर हैं नजब के। जब जमन ने कहा कि वो सही आए तो वो उसके पिताजी कह रहे हैं कि चिंता मत करो जमन, अल्लाह उसको महफूज सुरक्षित रखेगा। उसने चिढ़ते हुए कहा आफ्ताब ने, और ज़ोर से उसके सामने दरवाज़ा बंद कर लिया। As Zaman stepped off, Aftab went into the break the news of his son escaped to his wife. जैसे जमन वहाँ से खिसका थोड़ा सा तो आफ्ताब अपनी बीवी को सारी खबर सुनाने गया कि तुम्हारा बेटा ऐसे चला गया है। She would faint, he thought. उसने सोचा वो सुनकर बेहोश हो जाएगी। He found her <clears throat> crouching with her back against the mud wall. वह एक दीवार के सहारे पीठ टिकाए बैठी हुई थी। She did not even blink in surprise. उसने एक बार भी आंख नहीं मिचकाई, ब्लिंक यानी सरप्राइज से, आश्चर्य से, मानो उसे सब कुछ क्लियर हो, पहले से पता हो। Once she was a waist deep in his the conspiracy, मानो कि उसके षड्यंत्र में वो भी गहरी तरह डूबी हुई हो। अलॉन्ग विद हर सन, अपने बेटे के साथ हो। And never even a breathed a wonder word about it. इस बारे में कभी भी एक शब्द नहीं कहा उसने। His eyes fell on her bare arm. तभी आफ्ताब की नज़र उसके खाली हाथों पे गई। Where is the gold bangle my father gave you woman. <clears throat> मेरे पिता ने जो तुम्हें सोने का कंगन दिया था वो कहाँ है? <clears throat> वो अपनी बीवी से पूछता है। You know not worry, तुम्हें चिंता की ज़रूरत नहीं है। Najab will return with clove cloves. Najab उनका लौंग लेके आएगा, यानी उसने वो अपने हाथ का कंगन सोने का नजब को दे दिया था।
The long striding, striding यानी लंबे लंबे डंग डांग मारना, ऊँट तेज़ी से लंबे लंबे डंग मार रहा था। The long striding Allah Rakha kept a brisk pace, brisk यानी वही होता है, ब्रिस्क पेस यानी तेज़ गति से चल रहा था, लंबे लंबे कदम रखते हुए। A strong sound wind drove the tang of a Kauri Creek hack into the Najab nostril. दक्षिण दिशा से बहने वाली हवा का एक झोंका नजब के नथुनों में कोरी खाड़ी का गंध भर गया। अलग ही खुशबू आती है खाड़ी क्षेत्र में अपन जब चलते हैं जब दोस्तों। He followed the stars and the Milky Way and flecked with the mica and Great Bear shambling towards the north. उसने तारों आका तारों और आकाशगंगा में बनी हुई अभ्रक सी चमकती परत को देखा, उत्तर दिशा में बढ़ते सप्तऋषि मंडल का अनुकरण किया और उसी तरफ चल पड़ा। Before dawn he had reached his destination for a sandy elevation a palisade with the bones of dead animals told him that he arrived at Sarbela Sarabela bore. सुबह होने से पूर्व नजर अपने गंतव्य स्थान पर पहुंच गया, क्योंकि मृत जानवरों का हड्डियों का एक बहुत ऊंचा ढेर सा पहाड़ सा बना हुआ था और वो स्थान था साराबेला। वहाँ पहुंच गया और ट्वेंटी मील्स ऑफ ए काला डूंगर, ये काला डूंगर से लगभग बीस मील से भी ज़्यादा की दूरी पर स्थित था दोस्तों। He was already beyond international boundary, वह पहले ही अंतर्राष्ट्रीय सीमा से दूर था। He here he rested during a daylight movement was impossible. अब उसने यहाँ विश्राम किया, वो जानता था कि दिन के उजाले में यहाँ से पार आगे बढ़ना मुश्किल है। The Sindhu Rangers would be looking from there the bamboo towers and in the everything <clears throat> became a mirage. Sindhu सिपाही जो निगरानी के लिए ऊपर जो स्तंभ बने हुए थे टावर बांस के बड़े बड़े, उन पे से दूरबीन से निगरानी कर रहे थे और हर चीज़ मर, मरीचिका की तरह स्पष्ट दिखाई दे रही थी। A depression in the sand and look looked like a splash of a water and a freak stunned cactus gave the appearance of a grove and a camel looked like a huge prehistoric historic animal on the move. A movement was sure to be noticed through the binoculars. रेत में बना कोई भी गड्ढा पानी का आवाज़ दे रहा था। छोटे छोटे नागफनी के पौधे जो थे वो बड़े कुंज की तरह दिख रहे थे दूरबीन से दूर से ही, क्योंकि पाकिस्तानी रेंजर बड़े टावरों पे खड़े होकर देख रहे थे। ऊँट विशाल प्रागैतिहासिक काल, प्राचीन समय के काल को प्रागैतिहासिक काल के एक बड़े विशाल जानवर जैसा प्रतीत होता था। अगर पकड़ में आ जाता था तो दूरबीन की नज़र में कोई भी हलचल या गतिविधि दूरबीन से निश्चित रूप से पकड़ में आ जाती थी। इसलिए दिन में उसने रेस्ट करने का निश्चय किया। When the sun came and Najab took his first drink of the water from a छंगाल। जैसे सूर्योदय होने पर, सूर्योदय होने पर जब नजफ ने अपनी चंगाल से पहली बार पानी पिया। At noon he had his first meal dry stale bread with onion. दोपहर में उसने अपना पहला भोजन प्याज के साथ सूखी रोटी खाई। By now the thought about of Fatima took a vice like grip over him. अब तक उसके मन में फातिमा के विचार उसको सिकंजे की तरह जकड़ चुके थे। An entire night lay between them he thought and the distance was less than ten miles. उसने सोचा कि अब अभी भी पूरी एक रात बाकी थी, वो आराम से फातिमा से मिल लेगा और दस मील से भी कम की दूरी रह गई थी। ये उसके अंदर विचार चल रहे थे दोस्तों। The thought of the it made him way oh writhe even as the sun started hitting its hammer on the anvil of the desert. वह इस विचार से बेचैन होकर छटपटा उठा। हालाँकि सूर्य ने भी रेगिस्तानी न्याय पर, रेगिस्तानी ज़मीन पर गर्मी का थोड़ा चलाना शुरू कर दिया। एनविल क्या होता है दोस्तों, लोहार का वो एक लोहे का बड़ा सा गट्ठा होता है जिसपे वो लोहे को रखकर गर्म करता है, हथौड़े से रूप देता है, कूटता है, सामान बनाता है। A whiff of a tangy south wind caught his nostril again. दक्षिणी हवा के एक गंधयुक्त झोंके ने फिर से उसके नथनों में नथनों को जकड़ लिया। But this time is brought within in the thin dappled veil of a cloud, patches of which laying overlapping like flesh fish scales. लेकिन इस बार वो चितकाबरे बादलों के धब्बेदार आवरण को लेकर साथ आया था, मानो कि जैसे मछली की खाल पर परत जमी हुई हो। ऐसा ये हवा का झोंका महसूस हुआ। Within an hour this a corrugated cloud has covered a substantial portion on the sky. एक घंटे में ही इन परतदार बादलों ने आकाश का अधिकांश हिस्से को ढक लिया, ऐसा प्रतीत हो रहा था। Looking for all world like a stretch of wind rippled sand, मानो कि जैसे पूरे संसार में हवा से दूर तक रेत फैल गई हो। Yes, this was the time he got up and shook sand from his turban. यही वो समय था जिस पे वो उठ खड़ा हुआ। उसने सबसे पहले अपनी टर्बन साफे से पगड़ी से मिट्टी साफ की। Even as he harnessed his camel, he thought that the Allah Rakha was looking at him queasily as if asking what the hell he was up to at. यहाँ तक कि जब उसने ऊँट पर काठी रखी तो उसे लगा जैसे अल्लाह रखा कौतूहल भरी नज़रों से उसे देख रहा और माना पूछ रहा हो कि तुम ये क्या बेतुका काम कर रहे हो। At one level of consciousness he knew that this was a madness. वो खुद भी जानता था, एक इस तरफ उसके मन भी उसे चेता रहा था कि एक पागलपन ही है। He knew of a Over overworked camel dying a fatigue of the patrolling parties, the BSF and the Sindhu Rangers and the Mirage checkered trackless wastes of the desert, but the but he succumbed to a rush of blood and the face of Fatima beckoned him like a mirage. उसे क्षमता से अधिक काम कराए और थकान से मरने वाले ऊँटों के बारे में भी नॉलेज थी। सीमा सुरक्षा बल और सिंध की प्रहरियों की भी पूरी जानकारी थी और रेगिस्तान के मृग मृचिका पतिन विस्तार के बारे में भी वो जानता था, किंतु फिर भी वो जोखिम लेने को तैयार था क्योंकि उसके सामने मृग मृचिका की तरफ प्रेम फातिमा का चेहरा ही नज़र आ रहा था, जिसके प्रेम में वो वसीभूत था। दोस्तों, Najab crossed the international boundary pillar number one hundred one thousand sixty six. Najab ने खंबा नंबर एक सौ छियासठ से अंतर्राष्ट्रीय सीमा पार की। He knew that the track he had to take a be setting the two post of Hindu Ranger and the Jagatrai and Vingur. वह जानता था कि उसे जिस पगडंडी से जाना था वो सिंधी सिपाहियों की दो चौकियां, चौकियों के नाम है जगतराई और विंगूर के निकट दो समान भागों में विभाजित होती है। But he stayed over the slight and from their watch tower they saw through their binoculars this sleek this sleek camel wrapped and uh, distorted by the heat swimmer into a lumbering leviathan, an Indian slipping into their territory with a tendu leaf right under their noses and that too without paying any hush money. लेकिन वो थोड़ा सा भटक गया और पाकिस्तानी निगरानी दल ने अपनी दूरबीन से चमकीले ऊँट को एक बहुत बड़े जहाज के रूप में देख लिया, जिसका रूप गर्मी में थोड़ा बिगड़ा होता। एक भारतीय उनके क्षेत्र में बिना रिश्वत दिए, बिना उनकी नाक भराई, जैसे आया ना हसमनी, तेंदु पत्तों के साथ प्रवेश कर रहा था। They were not going to start for it. Najab was in a trance now. Events flashing past him like a figures on a screen, the the meal like on a chase, the forming from a behind the spent bullets flapping in the sand, and then the rising wind, which turned the dust into his eyes and rose between the hunter and the hunted. When he dust settled half an hour later, he was alone in the run. वे इसे सहन नहीं कर सकते थे। अब जब नजीब नजब अतीत की यादों में खो गया और सब कुछ दृश्य पटल पर आकृतियों की तरह उभर आया। एक मील तक पाकिस्तानी रेंजरों ने पीछा किया, पीछे से गोलियां दागना चालू कर दी। दागी हुई गोलियों के साथ रेत, आप जानते हो दोस्तों, रेत उठती है, इसी कारण से धूल से उसकी आंखें भर गई नजब की। यही धूल शिकार और शिकारियों के बीच एक दीवार ही बन गई, नजब और पाकिस्तानी रेंजरों के बीच में। आधे घंटे बाद जब धूल व्यवस्थित हो गई तो उसने अपने आप को रण में अकेला पाया दोस्तों।
The next few hours passed in a daze. He was a mortally scared and the Allah Rakha may die of fatigue. To easy him of his burden now started a walking beside him. Within an hour, the sail had scraped callus from his feet and scared them of a agonized cracks. अगले कुछ घंटे घबराहट में बीते उसके। वह बुरी तरह से डर गया था कि कहीं थकान से मेरा ऊँट अल्लाह रखा नहीं मर जाए। उसने उसका बोझ कम करने के लिए खुद उसके अल्लाह रखा के बगल में चला। एक घंटे में अल्लाह रखा पाँव की गांठ की दरारों, पाँव में जो गांठ उसकी दरारों होने से तकलीफ अनुभव कर रहा था अल्लाह रखा भी। Under a hot tin sky, the run was blazing now and throwing up with the needles with his heart the eyes as the run palpitated. It haunted him with the mirage pools of shadow and scooped up of moon's water. Hours wandering in the trance, attempting to lick the receding edges of mirage, the light thinning away, an hour or two later, dusk had a thin plump of smoke racing from a duck fire. Allah be praised, he was a no within range. गर्म लोहे जैसे आकाश के नीचे अब रण प्रदेश में तप रहा था। आकाश से किरणें मानो ऐसे सुइयों की तरह बरस रही हो और आंखों में चुभन दे रही हो, ऐसा प्रतीत हो रहा था। जैसे जैसे रण प्रदेश तपने लगा, उसने मरीचिका से डरने लगा वो भी, और किसी ताल पोखर की परछाई खड्डे में आधे चंद्रमा की झलक सी दिखाई देने लगी उसे। घंटों की भटकन मानो मूर्छावस्था में तय की गई हो। वो चलता रहा मूर्छावस्था में। मरीचिका के पास वापस होते किनारों को स्पर्श करने का प्रयास करती मालूम हो रही थी। तभी प्रकाश कम होने लगा और एक दो घंटे बाद कंडे के धुएं जैसे स्थिति बनी। शाम को पतले से बादल की तरह सूर्यास्त हो गया। अल्लाह का शुक्र है कि वह अपनी मंजिल यानी गंतव्य स्थान सीमा में आ गया था। He waited for a night and descended then the struck of hobbling on his toy for this the desert of Odyssey has cost in his the hills within a hour he was at the clover cellar of Dur. उसने रात हो जाने की प्रतीक्षा और अपने पंजों के बल लंगड़ा कर चलने लगा, क्योंकि वह रोमांच भरी लंबी रेगिस्तानी यात्रा ने उसकी एड़ियों को घायल कर दिया था। एक घंटे में लौंग विक्रेता के घर के दरवाजे पर पहुंच गया। दोस्तों, इस तरीके से आज का ऑडियो लेक्चर अपन यहीं फिनिश करेंगे। नेक्स्ट ऑडियो लेक्चर में आपका चैप्टर कंप्लीट होगा। Please listen this audio again and again and try to understand with word meaning. Okay, go ahead, best of luck.